ओम सिरीगनेशा नमदूस्तू एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार दिक स्वागत हैं दूस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 28 जुलाई रविवार की रासी फल के बारे में कि यह दिन में स्रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकार हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सकें चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करत हैं क्या आपके लिए आज positive रहने वाला हैं तोस्तों आज सामाजिक मान सम्मान प्रतिष्ठा प्राप्त होने की संभवना अच्छी है इसलिए अपना प्रियास कर अच्छी सफलता प्राप्त होने में सफल आज आप हो सकते हैं आप एक सुल्जे हुए वक्ती हैं और हर किस कारे को समय केनुसार करने का पिरतन करते हैं इसलिए आपको काम्याबी अच्छी प्राप्त होने की संभावना आज पाई जाती हैं आज आपको किस्मत का सयोग मिल सकता हैं कामकाज में आप बहुत जल्दी आगे बढ़ सकते हैं एक्स्ट्रा इंकम भी आज हो सकती हैं अचान निजी जीवन और आफिस दोनों मामलों में तनाव और दवाव खत्म होगा नए और दिल्चस्प लोगों के मिलने के आज योग बन रहे हैं जिहां दोस्तों आर्थिक लाब के आज आपके लिए अनिको योग हैं किसी महत्पपूर्ण कार्रे की सार्थक्ता के लिए प्रत आज आप समय विताएं मानसिक सुख और सांती आपको प्राप्ट होगी पुन के कार्रों के पीछे धनका आज व्या होगा इस्वर की आरादना आपके मन को सांती प्रदान करेगी आपका उत्तम प्रदसन आपके पड़ते दुन्दियों के लिए चोकां देने वाला रहेग आपके कर रहे इस्थल पर आपको अपार सफलता हासिल होगी फिर चाहे वो पद्धुन्यती हो या मान सम्मान वैवसाय करने वाले जातक कुछ नया काम सुरू कर सकते हैं जिहा दोस्तो आज आप अपना सर्वसेष्ट देने की कोशिस करें और जिसका पेढ़नाम आपको सकारात्मक रूप से मिलेगा किसी नई जगा घुमने जाने का अफसर मिलेगा जिस कारण आपकी उरजा और उत्सा दोनों में ही व्रद्धी होगी परिवार के साथ किसी धर पर्मिक इस्थल पर भी आप आज जा सकते हैं जह दोस्तो समय आज आपके पक्ष में हैं प्रकरती आपको जोस और खुसी के माहुल का उपहार दे रही हैं इन उपलब्दियों का भरपूर आप उपयोग करें परिवारिक सामान जय और उनकी देखवाल करने में आपका महत पपूर योगदान रहेगा आज आपको कोई सुबसमाचार अवस्य मिलेगा जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगर्डिव हो सकता हैं दोस्तो आपके मन पर नकारात्मक विचारों का आकर्मन होने से मन में हतासा रहेगी एनेतिक और एप्रमानिक कार्रे विपत्ती में आज आपको डाल सकता है इसलिए संभव हो तो उससे दूर ही रहें कार्रे भार की आज अधिकता रहने से मानसिक ऐस्वस्तता भी हो सकती है संतान की चिंता भी आज आपको रहेगी साथे साथ आपकी आमंदनी अच् बिठाने के लिए अपने खर्चों में कटोती करनी होगी साति सात यदि आप वैपार करते हैं तो आपके वैपार में मुनाफा होगा आप महेंगी वस्तूओं को खरीद सकते हैं परन्तु आपको अपने महेंगे सोक पर रोक लगानी होगी अन्यत्था आपके सामने आर्थिक संकट भी आ सकता है और दोस्तों साथ साथ जरूरत है बात चीत में गरीमा बनाए रखने की आपकी क्रोध में की गई बात किसी से मतमेद उत्पन कर सकती है और दूसरों से रखी गई उपेक्छा भी आपके स्वैम के लिए मायूसी पैदा करेंगे दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली है दोस्तों आपको बहुती धहरे से काम लेना होगा और प्रते कदम बहुती सोच समझ कर ही आगे बढ़ाना होगा तब ही आप एक शुक में दामपत्य जीवन का आनंद लेने में शक्षम होंगे जह दोस्तों साथ साथ जीवन सा साती की भी आज तरक्की होगी लव लाइफ के मामलों में भी सितारों का आज आपको भरपूर साथ मिलेगा मानसिक दवाव के बावजूद खुस रहने की आज आप कोशिस करेंगे जह दोस्तों जीवन साती से संबंद में मधूरता आएगी जिससे खुसनुमा माहुल बना रहेगा लव मेरिज के छुक लोगों के लिए समय बहुती अच्छा है विवा के लिए निर्ने लेने का दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों आज का दिन आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा कारोबार आज अच्छा चल रहे हैं तो उसमें आज आपको सफलता मिल सकती है और सवें के अनुसार आपको निवेस भी करना पड़ सकता है जो आपके लिए अवस्य ही लाबदाइक साबित होगा साथ साथ आज आपका नए लोगों से संपर्क बनेगा मनोरंजन के कई अवसर आपको मिलेंगे जिन से जीवन में खुसियां बढ़ेंगी परिवार के साथ अच्छा समय व्यतित आप कर पाएंगे और उनका पूर्ण सयोग भी आपके साथ रहेगा विज्ञान एम तकनीकी से जुड़े जातकों को सफलता के लिए अधिक प्रियास करने होंगे काम्याबी के लिए जम कर मेहनत करने की आपको आवशक्ता होगी इस्टुडेंटों के लिए भी समय आज का बहुती अच्छा रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला हैं दोस्तों आज किसी तरह का वाइरल समस्या उत्पन होने की संभावना हो सकती हैं इसलिए अपने स्वास्थ के पिरती आज आपको विशेश रूप से ख्याल रखने की आवशक्ता है आज आप अपने खानपन पर विशेश रूप से ध्यान दें अपनी दिन्चरिया को आज आप सुचारू रूप से सही बना कर रखें और साथ साथ अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रुजाना योग करें वयाम करें स्वास्थ रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आदिशे निर्वत्र होने के बाद एक चो मुखी आटे का दीपक बनाना हैं जा दोस्तो आपको आटे का एक चार मुखी दीपक आपको बनाना हैं जा दोस्तो इसके बाद आप इस दीपक में थोड़ा तेल डालें और चार आपको रूई की बाती इस दीपक में लगानी है क्योंकि ये दीपक चार मुखी है आपको फिर इसके बाद इस दीपक को पीपल के पेड़ के नीचे जलाना है और मनीमन आपको भगवान शुरदेव का इसमरण करना है जैंदोस्ते ऐसा करने से भगवान शुरदेव बहुत प्रसन होंगे और आपके घर में धन वैभव और यसमे व्रद्धी होगी और आपके समस्त कार्रे बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे और आपको अवश्य ही लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान शुरदेव का असिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैशुरदेव अवश्य लिख प्राप्त हो प्राप्त होगी लिख।